नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Bharat Jain और एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Bharat Jain पर। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं एक नया गैजेट लेके आया हूं। जी हाँ, वो भी कैमरा है, लेकिन वो कैमरा कोई स्पाई कैमरा नहीं है, ना आपके घर के लिए ना आपके ऑफिस के लिए है। जी हाँ, वो कैमरा जो है वो आप आपकी कार में लगा सकते हैं, कार के अंदर आउटडोर की रिकॉर्डिंग करने के लिए। आज की तारीख में हम सब लोगों के पास में कार है और जब भी हम कार चलाते हैं रोड पर ट्रैफिक के अंदर, तो कई बार हमारी गाड़ी किसी और की गाड़ी के साथ में टच हो जाती है, लेकिन उस दौरान हमारा उनके साथ में झगड़ा भी हो जाता है। लेकिन यहाँ पर कोई ये प्रूफ नहीं कर सकता कि जो हमारे साथ में हादसा हुआ है उसमें गलती किसकी है। तो हाँ, उसी चीज़ के लिए एक नया CCTV camera, we can say that कि जो हमारी गाड़ी के अंदर हम इंस्टॉल कर सकते हैं, बहुत ही इजीली इंस्टॉल करने का उसमें है, प्लग एंड प्ले कैमरा है। आप आपकी गाड़ी चलाएंगे, सामने का जो पूरा का पूरा व्यू है वो आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। इवन उसके साथ में एक इंटरनल भी है, तो उससे आप इंटरनल जो गाड़ी के अंदर का पोर्शन है उसको भी आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो बिना वक्त गवाए हम उस प्रोडक्ट की आज अनबॉक्सिंग करेंगे, क्या आता है उस प्रोडक्ट के अंदर। दूसरा नंबर इसके अंदर मैं ये बताने वाला हूं कि कैसे आप उस प्रोडक्ट को अपने घर पे मंगवा के आपकी गाड़ी में इंस्टॉल कर सकते हैं। थर्ड थिंग मैं उसके अंदर बताने वाला हूं एक छोटा सा रिव्यू कि किस तरह की रिकॉर्डिंग आप उस गैजेट के थ्रू आप देख पाएंगे, और उसी प्रोडक्ट के अंदर मैं आपको रिव्यू करके भी बताऊंगा कि क्या हम ये जब प्रोडक्ट ऑनलाइन मंगवाते हैं तो उसकी वर्थ है या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे आज की इस वीडियो को। तो ये जो प्रोडक्ट है इसका ये बॉक्स है हमारे पास में, यहाँ पर मिलेगा आपको मेरा गैजेट का logo, vehicle black box DVR, और ये फुल एचडी के अंदर मतलब 2 मेगापिक्सल के अंदर इसको रिकॉर्ड करता है। साइड में हम फटाफट से देख लेते हैं, 4.3 का टीएफटी डिस्प्ले इसमें दिया हुआ है, 2 मेगापिक्सल का फुल एचडी कैमरा इसमें है, वाइड एंगल इसके अंदर कैमरा है, 170 डिग्री को कवर करेगा, नाइट विजन इसमें मिल जाएगा, 32 जीबी का मेमोरी कार्ड सपोर्ट करेगा, इसमें मोशन डिटेक्शन भी है, cycle recording and G sensor, इतने सारे फीचर्स हैं। देखते हैं ये फीचर्स किस तरह से हमारे साथ में काम करने वाले हैं। यहाँ पर भी थोड़ी सी स्पेसिफिकेशन प्रोडक्ट के बारे में दी हुई है, वो आप आराम से देख सकते हैं बॉक्स के ऊपर। और बस यही है इस बॉक्स के अंदर। अब इसको हम ओपन करके देखते हैं क्या है इस बॉक्स में। अब मैं इस बॉक्स को ओपन करता हूं। तो जैसे ही बॉक्स को आप ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर मिलेगा ये मेन प्रोडक्ट, और इसके अंदर इतनी सारी हैं एसेसरीज, जहाँ पर आपको मिल जाता है एक ये केबल, जो सिगारेट जो लाइटर होता है वहाँ पर इसको आप प्लग करने के लिए कुछ केबल दिया हुआ है एक लंबा सा, एक और कैमरा दिया हुआ है यहाँ पर ये जो इंटरनल लगाने के लिए, और कुछ स्क्रूज हैं इसके अंदर।
और ये है क्लिपिंग्स जो आपको, जो आपका बैक मिरर होता है उसके अंदर आपको लगाने के लिए है। और एक है इसके अंदर ये मैनुअल। तो ये जो है वो मिरर है एक तरह का, जो आपके लिए गाड़ी के अंदर मिरर का भी काम करेगा। यहाँ पर इसकी ऑन ऑफ की और मेनू की कुछ बटन्स यहाँ पर दी हुई हैं। अगर मैं ऊपर की साइड में बात करूँ तो यहाँ पर यूएसबी इसको ऑन करने के लिए जो चार्जर है वो यहाँ पर आपको कनेक्ट करना है। एवी इन का पोर्ट है, इसके अंदर आप जो मेमोरी कार्ड का मैंने ऑप्शन बताया था कि इसके अंदर आप एक माइक्रो एसडी मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, वो है। बैक साइड में यहाँ पर आपको कुछ स्पीकर्स मिल जाते हैं, माइक मिल जाता है, रीसेट का जो बटन है वो यहाँ पर मिल जाता है। और ये है इसका मेन फंक्शनल कैमरा, जिसको आप आपके हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं कुछ इस तरह से। ये हो गया आपके लिए आउटडोर को रिकॉर्ड करने के लिए। तो अभी मैंने लिया है यहाँ पर मेरे पास में एक मेमोरी कार्ड है, मेमोरी कार्ड को मैं यहाँ पे इंसर्ट कर रहा हूँ कुछ इस तरह से। सो, अभी हमारे पास में है ये कैमरा, जिसको हमें यहाँ पर असेंबल करना है इस जगह पर। तो ये हमें यहाँ पर कुछ इस तरह से लगाना होगा, ये आपका इस तरह से फिट हो जाएगा। और उसके साथ में यहाँ पर हमारे पास में दी हुई है ये क्लिप। सो क्लिप को आपको बैक साइड से कुछ इस तरह से लगाना है और ये सेकेंड, सो ये हमारा फिट हो गया यहाँ पर, ये ये दिखेगा कुछ इस तरह से। सो इसके साथ में आया हुआ ये हमारे पास में केबल है। सो इस केबल की ये जो पिन है वो आपको लगानी है यहाँ पर यूएसबी का जो ऑप्शन दिया हुआ है वहाँ पर कुछ इस तरह से ये आपकी लग गई। और अब यहाँ पर आप दो तरीके से कर सकते हो। एक तो आप टेम्परेरी लगाना चाहते हैं, मतलब आप जब चाहें उसको लगाएं, जब चाहे उसको रिमूव कर दें, तो इसके लिए आपके पास में ये केबल है, आप डायरेक्टली इसको कुछ इस तरह से आपके जो सिगारेट चार्जर है वहाँ पर आप इसको प्लग कर सकते हैं। और दूसरी चीज़, अगर आप चाहते हैं इसको एकदम परमानेंटली फिट करना, तो आप क्या कर सकते हैं कि जो जो कार की इलेक्ट्रिक का काम करते हैं उनके थ्रू आप प्रॉपर पूरी की पूरी फिटिंग जो है हमारी कार के अंदर कर सकते हैं, तो वो परमानेंट आपका फिट हो जाएगा और ये सब चीज़ें जो है वो कहीं पे भी दिखेगी नहीं। सो, अब हमारे पास में है ये सेकेंडरी कैमरा, वो था हमारा प्राइमरी कैमरा। ये सेकेंडरी कैमरा हम कार के कोई भी कॉर्नर में इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। अब ये कैमरा है सिर्फ इतना सा और यहाँ पर इसका कनेक्टर। अब इसके साथ में हमारे पास में दूसरा आया हुआ है यहाँ पर, ये दूसरा इसके साथ में अटैच करने के लिए केबल। तो इस केबल को भी आप प्रॉपर इलेक्ट्रिशियन जो होते हैं कार के, उनके थ्रू आप आपकी गाड़ी के अंदर परमानेंटली फिक्स कर सकते हैं। अब इसकी ये जो पिन है, जो सेकेंडरी पिन है, वो आपको जो प्राइमरी कैमरा है उसके एवी में लगानी है कुछ इस तरह से। यहाँ पर ये यहाँ पर इसका एवी का पोर्ट भी है, तो ये सेकेंडरी कैमरा अगर आप अटैच करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। सो, हमारा डिस्प्ले कुछ इस तरह से लग गया है। अब यहाँ पर ये हमारे पास में ऑपरेटिंग सिस्टम की कुछ स्विचेज हैं, तो यहाँ से आपको इसको करना होगा कुछ इस तरह से ऑन, तो ये हो जाएगा ये ऑन। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे ये पूरा बन गया है हमारे पास में डिस्प्ले, जहाँ पर हम जो कैमरा है वो देख पाएंगे। और इसकी रिकॉर्डिंग जो है वो यहाँ पर हमारे पास में यहाँ के ये जो ओके वाली बटन है, इसे हम रिकॉर्डिंग इसकी ऑन और ऑफ भी कर सकते हैं। अगर आपको रखनी है ऑन रखनी है आप ऑन रखिए, यहाँ से भी इसकी ऑन और ऑफ कर पाएंगे। दूसरा यहाँ पर है, यहाँ पर है मेनू का बटन।
इसको जब आप दबाएंगे तो अब यहाँ पर आपको ये मेनू की बटन दबाएंगे तो यहाँ पर आपके पास में मेनू आ जाएंगे। आप रिजोल्यूशन सेट कर सकते हैं, इसमें दो रिजोल्यूशन है, एच डी है और एफ एच डी है। ये जस्ट यहाँ पे ओके करके आपको ये पता चल जाएगा कि कौन सा रिजोल्यूशन आपको सेट करना है। ये जो एरो की है उसके थ्रू आप नीचे जा सकते हैं। इमेज क्वालिटी आप सेट कर सकते हैं। साइकिल रिकॉर्ड है इसके अंदर तीन मिनट की, पाँच मिनट की, दस मिनट की, जो भी आप चाहते हैं वो यहाँ पर कर सकते हैं। मोशन डिटेक्शन अगर आपको ऑन रखना है कि जब मोशन हो तभी रिकॉर्डिंग करे, इसके अलावा रिकॉर्डिंग ना करे, तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। वाइट बैलेंस यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं, शार्पनेस यहाँ पर सेट कर सकते हैं, ईवी है, बूट वीडियो है, स्क्रीन सेवर्स है, ऑडियो है, पार्किंग वॉक है और जी सेंसर है। और ऑटो पावर ऑफ वाला भी ऑप्शन है और टाइम सेटिंग है यहाँ पर, लैंग्वेज सेटिंग है यहाँ पर, डेट का टैग है और फॉर्मेट कार्ड करना हो आपको तो फॉर्मेट कर सकते हैं। पूरे सिस्टम को अगर आप रीसेट करना चाहते हैं रीसेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको नीचे मिल जाएगा वर्जन की बटन। तो इस तरह से इसके अंदर एक पूरा का पूरा मेनू दिया हुआ है कैमरे से रिलेटेड। तो इस तरह से अभी हमने यहाँ पर कैमरा हमारा सेट हो चुका है और मैं जा रहा हूँ थोड़ा सा आपको दिखाने के लिए कि वो जो रिकॉर्डिंग का जो क्लैरिटी है वो किस टाइप का है। तो हमने पूरा सेट कर लिया है और थोड़ा सा कुछ घूम लेते हैं और घूमने के बाद में आप बैक में फुटेज भी आप देख पा रहे हैं कि किस तरह की फुटेज यहाँ पर रिकॉर्ड हो रही है।
Is it you?
और बस यही है।
Is it you? You can't say I haven't tried to cross this great divide. Your feelings come and go, but I still love you so. There is nothing I won't do.
इसका जो बैक कैमरा है यानी जो सेकेंडरी हमारा कैमरा था उसके आप दो पर्पस यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चाहें इसको बैक में लगाने के लिए वो, या फिर आप कार के अंदर इंटरनल लगाने के लिए, तो भी आप उसको लगा सकते हैं कि आप कार के अंदर क्या चीज़ें हो रही है उसको भी रिकॉर्ड करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। सो, आज के वीडियो में था बस इतना ही। मुझे लगता है कि आपको हमारा आज का ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा, क्योंकि पहली बार हम आउटडोर शूट कर रहे हैं और वो भी कार के अंदर शूट कर रहे हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए इंटरेस्टिंग गैजेट्स के साथ में। और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए, दूसरों के साथ में शेयर करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।
Back to you.